Rajasthan में कोरोना वायरस का संक्रमण एक बार फिर बढ़ रहा है। शुक्रवार को प्रदेश में फिर से सोलह और कोविड उन्नीस केस सामने आए हैं। इनमें से अकेले जयपुर से सात हैं। वहीं तेईस कोरोना मरीजों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। कोरोना संक्रमण के चलते शुक्रवार को एक मरीज की मौत भी हुई है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार सात जिलों में अब भी कोरोना के दो सौ उनसठ एक्टिव केस हैं, लेकिन फिर भी स्कूल खुल रहे हैं। बच्चों को बिना वैक्सीनेशन के स्कूल बुलाया जा रहा है। अधिकांश स्कूलों में ऑनलाइन क्लास का विकल्प ही नहीं है। ऐसे में अभिभावक बच्चों को स्कूल तो भेज रहे हैं, लेकिन डर तो लगता है। सुनिए राजस्थान में बढ़ते कोरोना संक्रमण के बीच स्कूल स्टूडेंट्स और पेरेंट्स की बात।
डर तो लगता है, लेकिन दो साल होगी, क्या करें। घर पे बैठा के कब तक रखेंगे बच्चों को, लाइफ खराब हो रही है उनकी।
बच्चे तो मास्क में हैं, पर ये जब बाहर निकलते हैं वो नहीं करते मास्क का पालन।
बच्चे थोड़ा डिस्टेंस नहीं रखते, पर स्कूल वाले तो सब कहते हैं कि डिस्टेंस रखना चाहिए, पर बच्चे मानते नहीं हैं।
मास्क वगैरह लगा के आओ ना, सैनिटाइजर लगा के आओ आराम से।
सोशल डिस्टेंस वगैरह बना के बिठाते हैं अंदर स्कूल में।
Yes sir.
तो घर ये बच्चे जब स्कूल से बाहर निकलते हैं तब लापरवाही बरतते हैं।
यस सर, बाहर निकलते जब भी करते हैं।
जी जी, जैसे ग्रुप में निकलते हैं, ग्रुप में बातचीत करते हैं।
यस सर। नहीं सर, स्कूल में तो डिस्टेंस वगैरह बना के रखते हैं, बस बाहर निकलते हैं ना जब भी करते हैं।
घर डर लगता है कि बच्चों को भेजने में स्कूल?
डर तो लगता है, लेकिन दो साल होगी, क्या करें। घर पे बैठा के कब तक रखेंगे बच्चों को, लाइफ खराब हो रही है उनकी।
अभी जैसे स्कूल के बाहर निकले आ, बच्चे निकले हैं तो ठीक व्यवस्था है यहाँ पर?
व्यवस्था तो ठीक है, लेकिन वो टीचर भी क्या करे, बच्चों को तो बोल ही सकते हैं।
जी जी।
बच्चों को समझाते हैं थोड़ा सो, सोशल डिस्टेंसिंग रखते हैं।
जब आप बच्चे को भेजते हैं यहाँ तो क्या समझा के भेजते होंगे उनको?
यही सोशल डिस्टेंसिंग रखें, खाना अलग अलग खाएं और मास्क को ना हटाएं। मास्क ज़रूरी है।
आ, सरकार से क्या डिमांड करेंगे? बच्चों को वैक्सीनेशन होना चाहिए, क्योंकि बड़ों का तो हो गया।
और बिल्कुल बिल्कुल होना चाहिए ना, और बच्चे भी भविष्य है, आगे बड़े होंगे, उनको भी ज़रूरी है।
जी जी।
तो पढ़ाई ज़रूरी है, दवाई भी ज़रूरी है।
पढ़ाई ज़रूरी है। तो जो आ, डर तो नहीं लगता जैसे बाहर जैसे ओमिक्रॉन के बारे में सुन रहे हैं, ओमिक्रॉन आ रहा जी।
डर तो लगता है, लेकिन क्या करें।
बात देश की, बात जिले की और बात शहर की। खबर पर बात, असर पर बात, आपसे जुड़ी हर बात, अपने राज्य की हर बात, व्यवस्था और हालात। जोड़ते जाइए और जुड़ते जाइए। तो बने रहिए N B T online के साथ।